खंडवा हर्दा स्टेट हाइवे पर दो बसों की भिडंत से बड़ी धुरुगटना हुई है टकराने के बाद दोनों बसे पलट गई हाथसे में 44 से जादा यात्रियों के घायल होनी की सूशना है दोनों बसों में 70 से जादा यात्री थे यात्रियों में कई स्टुडेंट्स है हाथसा गाउं रजूर के पास गुरुवार सुबह हुआ जिसके बाद थाना हरसूद पुलिस मौके पर पहुँची घायलों को ग्रामिनों की मदद से रेस्क्यू कर 108 एंबुलेंस से खंडवा भीजा जा रहा है हरसूद SGOP रविंद्र वासकले के मुताबिक जम्ब शक्ती और फोजदार बस की भिडंत हुई है बता दे जम्ब शक्ती बस रेहट गाउं से खंडवा आ रही थी जबकि फोजदार बस खंडवा से हुशंगा बाल जा रही थी प्रत्यक्ष दर्शी का कहना है कि डंपर को ओवर टेक कर रही जम्ब शक्ती बस फोजदार बस के सामने आ गई फोजदार बस का ड्राइवर कंट्रूल खो वेठा और बस पलट गई इससे टकरा कर जम्ब शक्ती बस भी पलट गई